यह है Kissa Kahani और आप सुन रहे हैं Kissa Kahani ओरिजिनल्स।
मैं हूँ मौसमी चंद्रा, सुना रही हूँ। Manjit Thakur की लिखी कहानी, परचम। एक पैर से विकलांग लड़की के मन में है माउंट एवरेस्ट को फतेह करना। लेकिन एवरेस्ट से भी ऊँची है समाज की दकियानूसी सोच। इस दंगल में जीतेगा कौन? समाज या अनुपमा? दोपहर का सूरज सिर पर चमक रहा था। बेहोशी से उबरती अनुपमा ने पूरी ताकत से आँखें खोली। तो उसे अपने चारों ओर बर्फ़ की ऊँची ऊँची दीवारें भर दिखी थी। पल भर में उसे अंदाज़ा हो गया कि वह मुसीबत में घिर चुकी थी। अनुपमा बर्फ़ की दीवार में फंस चुकी थी। पहाड़ पर चढ़ते वक्त किसी को पता भी नहीं लगता कि पैरों के नीचे समतल सपाट दिखने वाली बर्फ़ की परत कितनी मोटी है। कभी-कभी वह छलावा भी साबित होती है। अनुपमा भी उसी छलावे का शिकार हो गई थी। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने आई थी अनुपमा और आज बर्फ़ की दीवारों के बीच फंसी अनुपमा को पता नहीं कि कब मौसम खराब हो जाए, कब बर्फबारी शुरू हो जाए और कब यहीं इन्हीं दीवारों के बीच वह ज़िंदा कब्र में दफन हो जाए। तो क्या अनुपमा के सपने भी ऐसे ही दफन हो जाएँगे? सपने? अनुपमा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मुस्कुराते हुए अनुपमा ने अपने प्रोस्थेटिक लेग पर नज़र डाली थी। अनुपमा एक पैर से विकलांग थी, लेकिन उसका सपना था माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का। एक पैर नहीं तो क्या सपने नहीं देख सकती अनुपमा? सपनों का सवाल कईयों ने पूछा था उससे, लेकिन क्या यही सपना था अनुपमा का? अनुपमा बर्फ़ की दीवार में पीठ टेक कर आराम से बैठ गई। बाहर निकलने का रास्ता खोजना ज़रूरी है, लेकिन उसके लिए दिलो दिमाग को कूल करना ज़्यादा ज़रूरी है।
बर्फ़ की इस दुनिया में वह अकेली है और उसे यहाँ से निकलने का रास्ता और तरीका भी खुद ही खोजना होगा, अकेले। वह तब भी तो अकेली थी जब उसने ज़िंदगी का पहला सपना देखा था, वॉलीबॉल की खिलाड़ी बनने का। वह तब भी तो अकेली ही थी जब ट्रेन में बदमाशों से घिर गई थी। अनुपमा आज भी अकेली ही है, लेकिन आज उसे कुदरत की सबसे बड़ी ताकत से लोहा लेना है। सबसे बड़ी ताकत हिमालय पर्वत। दुनिया की उस चोटी पर चढ़ाई करनी है जिससे बड़े बड़े घबराते हैं। वह उस दिन भी अकेली थी जब अस्पताल के बिस्तर पर उसने बेहोशी से उभरते हुए आँखें ही खोली थी। डॉक्टर और नर्सों का आना जाना लगा था। बिस्तर पर लेटी अनुपमा ने नम आँखें लिए पिताजी का चेहरा देखा था। पछाड़े खाकर रोती माँ को देखा था। रिश्तेदार थे जो कह रहे थे, लड़की तो लंगड़ी हो गई, शादी कैसे होगी इसकी? कुछ ने कहा था, हम तो पहले ही कहते थे अपनी बिरादरी में कौन खेलता है वॉलीबॉल। सिलाई कढ़ाई सीखती, खाना पकाना सीखती। अनुपमा को अपना भविष्य अंधकार में नज़र आने लगा था। अस्पताल में बिस्तर पर लेटी अनुपमा का दिल डूबने लगा था। हादसे में एक पैर गंवा देने भर से उसकी ज़िंदगी यूँ बर्बाद हो गई। क्या परिवार के लोगों और समाज के सामने उसकी उस कोशिश की कोई कीमत नहीं? अनुपमा ने कोशिश तो बहुत की थी। लखनऊ से दिल्ली का सफ़र था। वॉलीबॉल के चैंपियनशिप में हिस्सा लेने जाना था, लेकिन वह उसकी ज़िंदगी का बड़ा अहम मोड़ साबित हुआ था। पश्चिम में डूबता हुआ सूरज, पश्चिम की तरफ़ ही भागती हुई ट्रेन, पटरियों की खटर खटर की आवाज़। अनुपमा का सारा ध्यान कल होने वाले मैच की तरफ़ था, खेल की तरफ़ था। बोगी में कुछ लोगों की आवाज़ तभी तेज़ी से तैरने लगी थी। अनुपमा ने देखा उनके हाथों में चाकू और गन थे। चेहरा ढके एक लड़के ने ललकारा था, जिसके पास जो भी है चुपचाप यहाँ रख दो। उसमें से एक अनुपमा के पास आकर चाकू चमकाने लगा था। ए लड़की, देख क्या रही है, चल अपनी चेन और घड़ी उतार।
पर्स में जितने पैसे हैं, वह सब भी। अनुपमा ने देखा उसके साथी खिलाड़ियों ने एक एक करके घड़ी, पर्स, अंगूठियाँ सब उन लुटेरों के हवाले कर दिया। अनुपमा का खून खौल उठा। क्या कहते थे कोच सर? देही शिवावर मोही यही, शुभ करम ना ते कबहू न टरूं, न डरूं, अरीसों जब जाए लड़ूं, निश्चय कर अपनी जीत करूँ। अनुपमा ने पल भर में निश्चय कर लिया। वह आगे बढ़ी और उस डकैत को कमर से ज़ोर से पकड़ लिया। वह बदमाश घबराकर शोर करने लग गया। बदमाश के साथ ही आकर इकट्ठा हो गए थे। अनुपमा अकेली पड़ गई थी। उसके टीम की बाकी लड़कियाँ, बाकी मुसाफिर सब सब चुप थे, दुबके हुए। जैसे शिकारी कुत्तों के सामने सहमे हुए खरगोश दुबक जाते हैं। उन गुंडों ने मिलकर बहुत पीटा था अनुपमा को। सारा सामान तो छीन ही लिया, लेकिन उससे भी बुरा किया था उन लोगों ने। अनुपमा को घसीटते हुए दरवाजे तक ले गए थे वे गुंडे और सौ की स्पीड में चलती ट्रेन से उसे बाहर फेंक दिया था। अनुपमा को बस इतना याद है। उस वक्त वह बस हवा में लहराई भर थी। फिर क्या हुआ था कुछ याद नहीं। कैसे सिर में चोट लगी, हाथ की हड्डी कैसे टूटी, पसलियों में फ्रैक्चर कैसे हुआ, यह सब ठीक हो सकता था, पर बायां पैर कट गया था। अनुपमा ने बाद में सुना था। कई घंटों तक पटरी के किनारे ऐसे ही लावारिस पड़ी रही थी वह। आसपास के लोगों ने समझा, लाश है, कोई छूने भी नहीं आया। फिर कोई मेहरबान अस्पताल तक पहुँचा गया और फिर जब होश में आई तो आवाज़ पड़ी थी कानों में, बेचारी बेचारी। यह वो शब्द था, यह वो लफ्ज था जिससे अनुपमा सबसे ज़्यादा नफरत करती थी। उसका मन हुआ वह ज़ोर से चिल्लाए, नहीं, बेचारी नहीं हूँ मैं। अस्पताल में नाते रिश्तेदार उसे देखने आते, कुछ लोग उसकी कुंडों से ट्रेन में भिड़ जाने को बहादुरी बताते तो कुछ कहते, उनसे लड़ने की ज़रूरत ही क्या थी? दे देती सोने का चेन, दे देती रुपए, जान से ज़्यादा कीमती नहीं थे ना यह सब?
अब अनुपमा कैसे बताए कि जान और रुपए पैसों से भी ज़्यादा कीमती एक चीज़ होती है, किरदार, इंसान का किरदार। लेकिन नाते रिश्तेदारों को एक ही फ़िक्र थी, अब कैसे ब्याह होगा अनुपमा का? अनुपमा को लगने लगा था कि अब उसकी ज़िंदगी तबाह हो गई है। वह अपनी तमाम ज़िंदगी किसी के कंधे का सहारा लेकर ही चल पाएगी। कंधे का सहारा ना मिले तो शायद बैसाखी। अनुपमा को लगा कि उसके सारे सपने किरीच किरीच करके टूट कर बिखर गए हों। अनुपमा रो पड़ी थी। पापा भी दुखी थे, लेकिन उस दिन और दुखी हो गए थे जब अनुपमा के वॉलीबॉल के कोच आए थे। पापा के मुँह से बरबस निकल गया था, कोच सर, अब क्या करेगी अनुपमा भला? साउथ इंडियन कोच सर बहुत चक्के रह गए थे। क्या करेगा मतलब? एक ही पैर तो गया, दूसरा तो है ना। कोच सर अनुपमा के पास आकर स्टूल पर बैठ गए। क्यों अनुपमा, तुम्हारा पैर तो है ना? अनुपमा की आँखों में आँसू झिलमिला गए थे। गीली आँखों से ही अनुपमा ने कहा था, हाँ कोच सर, एक तो है। कोच सर की आवाज़ में सख्ती आ गई, तो रोना क्यों? एक पैर से वो करना जो दुनिया दो पैरों से करता, हार नहीं मानना। कोच सर स्टूल से उठकर खड़े हुए और अनुपमा के आँसू अपनी मोटी उंगलियों से पोंछ दिए। अब नहीं रोना। हफ्तों के बाद महीने गुजर गए, सहानुभूति का दौर भी गुजर गया, लेकिन अनुपमा के मन में कसक रह गई थी। घर पर बैठे रहने की, खाली वक्त गुजारने की, कभी माँ का तो कभी भाई का सहारा लेने की मजबूरी से उसका मन रुआंसा उठता था। लेकिन एक दिन अनुपमा को फिर से ज़िंदगी मिली। कोच सर उसके लिए प्रोस्थेटिक लेग बनवा लाए थे। कोच सर मुस्कुराकर बोले, हेलो दूसरा लेग, अब बोलो क्या करना? अनुपमा ने सर घुमाया तो देखा टेबल कैलेंडर पर माउंट एवरेस्ट की तस्वीर थी। उसने कहा था, कोच सर मुझे माउंट एवरेस्ट पर चढ़ना है। कोच सर ने माउंट एवरेस्ट की तस्वीर देखकर कहा, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है बस, यहाँ से तेरे वॉलीबॉल कोर्ट इतना, पैदल चलना है, चल पाएगा? अनुपमा मुस्कुरा उठी, हाँ कोच सर। कोच सर आगे झुकाए, ऐसे ही तो नहीं बोलता, पीछे तो नहीं हटेगा? अनुपमा ने कहा, सवाल ही नहीं।
कोच सर के जबड़े भिज गए। पक्का? अनुपमा बोली, पक्का। अनुपमा को प्रोस्थेटिक लेग के साथ चलने में शुरू में परेशानी हुई थी, लेकिन धीरे धीरे आदत बन गई। अनुपमा जानती थी वह अब पहले की तरह कभी दौड़ नहीं पाएगी, ना तो वह कभी अपना पसंदीदा खेल वॉलीबॉल खेल पाएगी। लेकिन यह सब हो न हो उसे एक काम करना है, करना ही है। वह है दुनिया की सबसे ऊँची चोटी, माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराना है। उस दिन कोच सर पापा और उसे लेकर कहीं जा रहे थे। बस पहाड़ों पर चलती जा रही थी और अनुपमा अपने में गुम थी। अगली सीट पर बैठे कोच सर ने मुड़कर अनुपमा से कहा था, अनुपमा, तुमको वो काम करना जो हेल्दी और नॉर्मल लोग भी नहीं करने सकता। अनुपमा कुछ नहीं बोली। कोच सर उसे फौलाद बनने को कह रहे थे। उसने मन में ठान लिया, वह करके दिखाएगी। बस की मंजिल थी उत्तराखंड का एक शहर, उत्तरकाशी। हरी भरी पहाड़ियों के बीच वादी में बसा एक छोटा शहर। इस घाटी में दक्षिणी ढाल पर जंगलों के बीच एकांत में इमारतों का एक झुंड था, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान। कोच सर और पापा अनुपमा के साथ कुछ दिन रुकने वाले थे। एडमिशन के अगले ही दिन से अनुपमा की ट्रेनिंग शुरू हो गई थी। पर्वतारोहण सीख रहे साथियों को बड़ी हैरत हुई थी जब उन्हें पता चला था कि अनुपमा की सिर्फ़ एक टांग ही असली है। वहाँ जिसे भी इस बात का पता चला, सबने उसका उत्साह बढ़ाया ही था। लेकिन पहाड़ पर चढ़ने की बात करना और उसके लिए तन मन से तैयारी करना, खुद को झोंक देना बिल्कुल दूसरी बात थी। नेगी सर थे वहाँ जो अनुपमा को पहाड़ पर चढ़ने के बुनियादी गुण सिखा रहे थे। कभी सिर्फ़ हाथों के बल ऊपर चढ़ना होता था, कभी लटकते हुए एक पोल से दूसरे पोल तक जाना। दो पैरों की ताकत अनुपमा को एक ही पैर में समेटनी होती थी, लेकिन अनुपमा के हाथ जवाब दे जाते थे। लगता था कि वह आधे रास्ते में ही गिर जाएगी। कई कोशिशों के बाद भी वह रॉक क्लाइंबिंग और रैपलिंग कर ही नहीं पा रही थी। आखिरकार नेगी सर भी हार मान गए थे उसकी नाकामी से।
तुमसे नहीं हो पाएगा अनुपमा। हाँ, अनुपमा थक कर चूर थी, लेकिन उससे ज़्यादा चूर चूर हुआ था उसका आत्मविश्वास। कोच सर एक बार फिर उसके पास आए थे। पहाड़ पर चढ़ने का सपना है तो कोशिश भी पहाड़ जैसा करना। तुम प्रूव करो कि तुम मेंटली फौलाद हो। फौलाद। Prove. You are disable physically. Don't make yourself disable mentally. Coach sir तो साउथ इंडियन थे, लेकिन बच्चों को जोश में लाने के लिए हमेशा कहते थे, देही शिवा वर मोही यही, सुख करम नाते कबहू न टरूं, न डरूं, अरिसो जब जाए लड़ूं, निश्चय कर अपनी जीत करूँ। अनुपमा का हौसला दुगना हो गया था। वह वापस नेगी सर के पास गई थी और पूछा था, दोबारा कोशिश करें सर? नेगी सर ने मुस्कुराकर कहा था, ज़रूर। अनुपमा अतीत की यादों से बाहर निकल आई थी। बर्फीली दरारों के बीच फंसी अनुपमा को थोड़ा आराम भी मिल गया था। कोच सर की बंधाई हिम्मत आज भी काम आ रही थी। निश्चय कर अपनी जीत करो। तो क्या यह लड़ाई, यह जिद आधे रास्ते में खत्म हो जाएगी? क्या इसे ऐसे ही खत्म हो जाने देगी अनुपमा? नहीं ना? अनुपमा उठकर बैठ गई और बर्फ़ की टेक लगाकर अपने पैर सीधे किए। मौसियों, चाचियों, ताइयों ने उसकी हालत देखकर किया था। चाचे, मौसे, ताऊ अनुपमा की शादी कैसे होगी, इसको लेकर हलकान थे और आज वह परेशान है कि वह दरार से ना निकली तो माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा कैसे लहरेगा। वह जानती थी तिरंगे के साथ एक उम्मीद भी लहरेगा। यह उम्मीद होगी उस जैसी भारत की आधी आबादी की, उस जैसी दिव्यांगों की, ज़िंदगी जीने का जज्बा छोड़ चुके लोगों की, उम्मीद की रोशनी खो चुके करोड़ों आँखों की। वह जानती है माउंट एवरेस्ट पर उसके हाथों लहराता तिरंगा सिर्फ़ अनुपमा की जीत नहीं है, यह सिर्फ़ उसके लिए ज़रूरी है। यह ज़रूरी है हर हारे हुए को ज़िंदगी की नई उम्मीद देने के लिए। अनुपमा यहाँ दरार में बैठकर चुपचाप अपनी जान नहीं देगी। वह मदद का या मौत का इंतज़ार नहीं करेगी। वह खुद लड़ेगी जैसे इस समाज से, परंपराओं से और इस विकलांगता से लड़ी है। इस बार वह वैसे नहीं हारेगी जैसे गुंडों ने ट्रेन से नीचे फेंक दिया था उसे। इस बार सीना ताने एवरेस्ट को झुकना होगा। अनुपमा की मुट्ठियाँ तन गई थी। दरार के नीचे से उसने ऊपर देखा।
ऊपर से रोशनी आ रही थी। दरार में घुसती हुई हवा की आवाज़ कुछ ऐसी थी, मानो समंदर की तेज लहरें चट्टान पर सर पटक रही हो। उसने पीठ पर बंधे ऑक्सीजन के सिलेंडर को ठीक किया और अपनी कुल्हाड़ी को बर्फ़ की दीवार में धंसा दिया। उसे कोच सर की कही बात याद आ गई। अपनी बाहों को फौलादी बनाओ और अपने दोनों पैर की ताकत एक पैर में लाओ। उसके मन में फिर गूंजा था, निश्चय कर अपनी जीत करूँ। दोनों हाथों को ज़ोर देकर अनुपमा ने खुद को ऊपर उठाया। बर्फ़ की उस सकड़ी दीवार में खुद से समेटा। कुल्हाड़ी निकाल कर फिर और ऊपर बर्फ़ में धसा दी। कदम दर कदम, इंच दर इंच अनुपमा ऊपर उठ रही थी। वह सिर्फ़ उस हिम दरार से निकलने की कोशिश में नहीं थी, वह अपनी ज़िंदगी भर के सपने पर छाए ग्रहण से बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। अपनी दोनों बाहों को सतह पर लाकर उसने पूरी ताकत से खुद को ऊपर ढकेला और अपनी देह को धरती की सतह पर ला पटका था। वह लेट गई थी, उसकी साँसें धौंकनी की तरह चल रही थी, लेकिन वह हंस रही थी। उसने सामने देखा माउंट एवरेस्ट चुनौती की तरह, उसी तरह खड़ा था। अनुपमा को एवरेस्ट पर चढ़ना था, वक्त कम था, सिलेंडर में ऑक्सीजन वक्त के साथ खत्म होता जाएगा और साथ ही बिछड़ चुके थे। अनुपमा के आगे दो रास्ते थे, यहाँ से बेस कैंप लौट जाए या आगे बढ़कर चोटी फतेह करे। उसने आगे बढ़ने का फैसला किया। आगे की पहाड़ी बहुत सकड़ी और तीखी थी और इसके दोनों ओर गहरे ढाल थे, इसलिए इसे रेजर्स एज कहते थे। अनुपमा ने दो एक कदम ही आगे रखे होंगे कि उसे लगा वह भीतर से जम गई हो। ऑक्सीजन लेते रहने पर भी सांस लेना बहुत मुश्किल हो गया था और लगा कि फेफड़े फट जाएँगे। तेज हवा से अनुपमा को खड़े रहना भी कठिन लग रहा था। उसने अपनी कुल्हाड़ी बर्फ़ में जमा दी और रस्से को एक बार फिर कस लिया। रेजर्स एज के बाद सामने थी स्लेट की चट्टानों की विशाल दीवार। इस पर हाथ पैर टिकाने की कोई जगह नहीं थी और यहाँ से फिसलने का मतलब था पंद्रह हज़ार फुट नीचे तिब्बत में जा गिरना।
अनुपमा धीरे धीरे आगे बढ़ती रही। कैसे ये काली चट्टानें खत्म हुई, कब वह येलो बैंड इलाके में पहुँच गई और किस तरह दक्षिणी शिखर के बेस से बिल्कुल सीधी चढ़ाई शुरू गई। अनुपमा को कुछ भी याद नहीं। उसे लग रहा था एवरेस्ट की चोटी उसे अपनी तरफ़ खींच रही है। हर दो कदम चढ़ने के बाद वह दो तीन मिनट के लिए रुक जाती, फिर चढ़ाई शुरू कर देती। मानो भीतर से आवाज़ आ रही थी, तुम्हें चढ़ना ही है, तुम्हें कामयाब होना ही है। अब अनुपमा के सामने था दुनिया भर के पर्वतारोहियों के लिए खौफ का सबब, हिलेरी की चिमनी। यह बहुत ज़्यादा चिकनी है। अनुपमा ने इस पर चढ़ने की कुछ कोशिश की, पर बार बार फिसल जाती। तभी अनुपमा के दो बिछड़े साथी साथ आ गए। अब अनुपमा एक नहीं, तीन हो गई थी। अब तीनों मिलकर बर्फ़ में जूतों की कीले गाड़ देते और कुल्हाड़ी की मदद से शरीर का वज़न संतुलित करते हुए आगे बढ़ते। लेकिन पहाड़ी का यह टुकड़ा खत्म होने में ही नहीं हो रहा था। चढ़ाई क्या कभी खत्म नहीं होगी? अनुपमा गहरी सांस लेने की कोशिश करती, लेकिन वह हिचकी बनकर टूट जाती। अब वह हर कदम बहुत ही थक रही थी। आगे बढ़ना कठिन साबित हो रहा था। उसके मन और शरीर ने जवाब दे दिया था, पर तभी अचानक अंत सामने आ गया। अब बर्फ़ के ढेर सामने नहीं थे। अनुपमा से जरा ही ऊपर एक छोटी सफ़ेद घुमावदार मेहराब सी थी और यही एवरेस्ट का शिखर था। अनुपमा सन्न खड़ी रह गई थी। वह दुनिया की सबसे ऊँची जगह पर खड़ी थी। उसके कानों में सब कुछ एक साथ गूंजा था। ट्रेन की भयानक आवाज़, लंगड़ी बेचारी, शादी कैसे होगी? सब कुछ। और अब माउंट एवरेस्ट की चोटी। अनुपमा जानती थी वह सिर्फ़ एक पहाड़ की चोटी माउंट एवरेस्ट पर नहीं चढ़ी है। हम में से हर एक का अपना एवरेस्ट होता है और उस तक की चढ़ाई हमें खुद करनी होती है। अनुपमा ने चुपचाप बैग से तिरंगा निकाला और फहरा दिया और फुसफुसाकर खुद से कहा, निश्चय कर अपनी जीत करो। ये कहानी इतनी ही। अभी आप सुन रहे थे मुझसे यानी मौसमी चंद्रा से। Manjit Thakur की लिखी कहानी परचम। ये है फलक की कहानियों का अद्भुत संसार, Kissa Kahani, और फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ।